नीयत तेरी अच्छी है तो भाग्य तेरी दासी है, कर्म तेरा अच्छा है तो घर में मथुरा काशी है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे Sikho Kuch Naya. आज का विषय है कर्म और भाग्य। इंसान के जीवन में संकट, मुसीबत हमेशा आती रहती है, लेकिन जो व्यक्ति अपने कर्मों के माध्यम से इन बाधाओं को पार करता है वह अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेता है। आइए समझते हैं कर्म और भाग्य को एक छोटी सी कहानी के माध्यम से। एक समय की बात है जब Naradaji Vishnu जी के पास गए। Naradaji ने Vishnu जी से कहा, हे भगवान, आपका प्रभाव पृथ्वी लोक पे कम हो रहा है। Vishnu जी ने कहा, क्यों, क्या हुआ, बताओ। Naradaji ने कहा, मैं पृथ्वी लोक पे गया था, मैं पृथ्वी लोक में पृथ्वी लोक पे भ्रमण कर रहा था। मैंने देखा दलदल में एक गाय फंसी है और उस उस रास्ते से एक व्यक्ति गुजर रहा था। उस व्यक्ति ने गाय की मदद नहीं की, अपितु उस गाय के पीठ पे पैर रखकर आगे निकल गया और आगे जाते ही उसे सोने से भरी एक बैग मिली और वह हंसता हुआ उस बैग को लेके आगे चला गया। कुछ देर के बाद एक वृद्ध व्यक्ति उसी रास्ते से गुजर रहा था। उसने देखा गाय को दलदल में, तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं इसकी मदद करूं, और उसने अपने शारीरिक बल के हिसाब से उस गाय की मदद की और उसने दलदल से उस गाय को निकाला। लेकिन जैसे ही वह थोड़ी देर आगे गया, इस एक, एक खाई में गिरा वो। Naradaji ने कहा, भगवान, ऐसा क्यों होता है कि जो व्यक्ति अच्छे कर्म करते हैं उनके साथ बुरा और जो बुरा करते हैं उनके साथ अच्छा? Vishnu जी ने कहा, नारद, जिस व्यक्ति को बैग मिला सोने से भरी, उसके भाग्य में इससे भी अपार धन लिखा था, लेकिन उसे एक बैग से ही संतुष्ट करना पड़ा। लेकिन जिस व्यक्ति को, जिस बूढ़े व्यक्ति ने गाय की मदद की, उसके भाग्य में इससे बड़ी दुर्घटना लिखी हुई थी, लेकिन सिर्फ खरोंच ही आई। कहने का मतलब यह है, संकट और संघर्ष जीवन का अंग है। हर एक के जीवन में यह संकट आती है, लेकिन जो व्यक्ति अपने Purosharat, अपने कर्म के माध्यम से इन बाधाओं को पीछे छोड़ देता है और अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेता है। यह तभी संभव होता है जब एक इंसान अपने कर्मों को आगे करता जाए। हमें समय और प्रकृति के नियम को समझना होगा। गीता में भी कहा गया है, तेरा जीवन का है कर्मों से नाता, तेरा जीवन का है कर्मों से नाता, तू ही है तेरा भाग्य विधाता। धन्यवाद दोस्तों।